हेलो बच्चों, मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। कृष्ण भक्त कवि सूरदास जी के एक भजन को लेकर मैं आपके समक्ष पुनः उपस्थित हूँ। सूरदास जी के बारे में आप सभी जानते हैं कि सूरदास जी भक्ति काल के कृष्ण भक्त कवियों में सर्वश्रेष्ठ हैं। वे अष्टछाप के प्रमुख कवि हैं। सूरदास जी के द्वारा लिखे गए इस भजन को मैं दो भागों में आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। सबसे पहले मैं भजन को पढ़कर सुनाती हूँ, तत्पश्चात उसके कठिन शब्दों के अर्थ को बतलाऊंगी, फिर मैं पंक्ति की व्याख्या करूंगी। तो चलिए बिना देर किए आरंभ करती हूँ। हे दीन दयाल गोपाल हरि,वृन्दावन मोहे बुला तो सही। रो रो रज चरण पखार पलक, टुक प्रेम प्रसाद जगा तो सही। दीन दयाल गोपाल हरि। तोहे छोड़ के किसकी आस करूँ, तेरी नगरी में नित्य निवास करूँ। दिन रात यही अरदास करूँ, तेरी बंसी की धुन सुना तो सही। दीन दयाल गोपाल हरि। ब्रज की बुहानी दिया ही करूँ, सेवा पूज्य किया ही करूँ, मेरी नाव को पार लगा तो सही। दीन दयाल गोपाल हरि,वृन्दावन मोहे बुला तो सही। तो पहले इस पंक्ति में आए कठिन शब्द के अर्थ को मैं बतला देती हूँ। देखिए, कठिन शब्दों के अर्थ: दीन दयाल यानी गरीबों पर दया करने वाले, गोपाल गौ यानी गायों का पालक पालनहार, रज यानी धूली, चरण यानी पैर, पखार मने धोना, पलक आंख की पलक को कहा गया है, टूक मने टुकड़ा या थोड़ा, प्रसाद यानी आशीर्वाद, आस मने उम्मीद आशा, नित्य मने हमेशा, निवास यानी रहना, दिन रात मने दिन और रात यानी हमेशा हर वक्त, अरदास यानी प्रार्थना, बंसी यानी बांसुरी, धुन यानी ध्वनि या संगीत, ब्रज मने गोकुल, बुहानी यानी साफ सफाई करना, पूज्य यानी पूजा। तो अब चलिए मैं पंक्ति का अर्थ समझाती हूँ। देखिए, हम लोगों में यह मान्यता है या हमारी सोच ऐसी होती है कि जब तक आपको ईश्वर अपने पास नहीं बुलाते हैं तब तक आप ईश्वर के दर्शन के लिए उन तक नहीं पहुंच पाते हैं। उदाहरण के तौर पर मैं आप लोगों को समझाती हूँ। जैसे कि आपको वैष्णो देवी के दर्शन करना है, तो कहा जाता है कि जब तक माता आपको नहीं बुलाएगी तब तक आप वहाँ तक जाने का अगर कार्यक्रम बनाएंगे भी तो वो स्थगित हो जाता है। और जब माता बुलाती है तो बिना कार्यक्रम के, बिना तैयारी के ही आप उन तक पहुँच जाते हैं, ऐसा हम लोग मानते हैं। ठीक यहाँ पर भी इसी भाव को दिखलाया गया है। यहाँ पर भी भक्त जो है वो श्री कृष्ण से यही प्रार्थना कर रहा है कि वे उन्हें वृंदावन बुलाए, क्योंकि भक्त वृंदावन तक नहीं पहुँच पा रहा है। वो चाह रहा है वृंदावन जाए, लेकिन वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहा है। उन्हें लगता है कि जब तक भगवान श्री कृष्ण उन्हें बुलाएंगे नहीं तो वह वहाँ तक कैसे पहुँचेंगे, कैसे उनके दर्शन होंगे। तो यहाँ पर इसी बात को बतलाया गया है। इसके साथ ही साथ एक भक्त की भावना को भी अभिव्यक्त किया गया है। देखिए, हे दीन दयाल गोपाल हरि। हरि कौन? श्री कृष्ण। ये हरि कौन है? श्री कृष्ण है। श्री कृष्ण कौन है? विष्णु के अवतार, इसलिए उनको हरि कहा गया है। तो यहाँ कहा गया है कि हे दीन दयाल, ये जो श्री कृष्ण है, जो विष्णु का अवतार है, वो कैसे हैं? दीनों पर दया करने वाले, गरीबों पर दया करने वाले। और कौन है? गायों के पालक, गायों का पालन पोषण करने वाले गोपाल हैं। तो इसी भगवान से, इसी श्री कृष्ण से प्रार्थना कर रहा है भक्त, वृन्दावन मोहे बुला तो सही। मोहे मने, मोहे मतलब मुझे, मुझे वृंदावन तो बुलाओ, मुझे वृंदावन बुलाओ ताकि मैं आपके दर्शन कर सकूं। रो रो रज चरण पखार पलक, टूक प्रेम प्रसाद जगा तो सही। भक्त के आंखों से अश्रु प्रवाहित हो रहे हैं, अश्रु बह रहे हैं। क्यों बह रहे हैं? भक्ति भाव में लीन होकर श्री कृष्ण को पाने के लिए, श्री कृष्ण के दर्शन के लिए भक्त का हृदय जो है द्रवित हो रहा है, उनका, उनके आंख से आंसू निकल रहे हैं। ईश्वर मिलन की इच्छा से भक्त के आंखों से आंसू प्रवाहित हो रहे हैं। और इसी आंसू के लिए वो कहता है कि मैं अपने आंखों से बहने वाले आंसू से मैं क्या करूँगा? आपके चरण धूलि को धोऊंगा। रो रो रज चरण, माने रो रो कर आंखों से आंसू जो बहेंगे, रज चरण पैरों में लगे हुए धूल को पखार माने साफ करना, पलक मतलब अपने आंख के पलकों से, मैं अपनी पलकों से आंखों से बहने वाले अश्रु जल से आपके चरणों की धूल को धोना चाहता हूँ, साफ करना चाहता हूँ।
टुक प्रेम प्रसाद जगा तो सही। टुक प्रेम, थोड़ा सा, टुक मने थोड़ा सा प्रेम का प्रसाद यानी प्रेम का आशीर्वाद हमें तो आप दीजिए, जगा ही सही मने आप हमें प्रदान कीजिए। हमें थोड़ा सा ही आपका आशीर्वाद चाहिए, मुझे थोड़ा सा ही आपकी अनुकंपा चाहिए। दीन दयाल गोपाल हरि, हे दीनों का भला करने वाला, हे दीनों पर दया करने वाला, गायों का पालक गोपाल श्री कृष्ण, हमें आप वृंदावन बुलाएं। तो हे छोड़ के किसकी आस करूं। भक्त जो है, भक्त के मन में अपने भगवान के लिए एक, एक निष्ठ भाव है। सूरदास जी ने श्री कृष्ण के लिए अपने भ्रमर गीत के एक पद में लिखा है, जहाज का पंछी, जैसे जहाज का पक्षी फिर फिर जहाज पे आवे। सूरदास जी यानी भक्त जो है वो क्या है, एक जहाज का पक्षी है। जहाज समुद्र में चला जा रहा है और उसमें बैठा हुआ पक्षी क्या करता है, इधर उधर उड़ता है, लेकिन फिर आश्रय पाने के लिए कहाँ आता है, जहाज पे आता है। तो भक्त के लिए श्री कृष्ण किसके समान है, जहाज के समान है। इसीलिए कह रहे हैं, तोहे छोड़ के किसकी आस करूं, तुम्हें छोड़कर मैं और किसी की उम्मीद कैसे करूं, मेरे लिए तो आप ही सब कुछ हैं। तेरी नगरी में नित्य निवास करूं, आप जहाँ रहते हैं, जिस नगर में रहते हैं, वहीं मैं हमेशा रहना चाहता हूँ, वहीं मैं वास करना चाहता हूँ, वहीं मैं निवास करना चाहता हूँ। मैं आपको छोड़कर अन्यत्र कहीं और जाना नहीं चाहता हूँ। दिन रात यही अरदास करूँ। अरदास यानी प्रार्थना। तो भक्त जो है वह रात दिन हर वक्त हमेशा क्या कर रहा है, भगवान से प्रार्थना कर रहा है। भक्त क्या कर रहा है, हर समय रात दिन अपने इष्ट यानी श्री कृष्ण से यही प्रार्थना कर रहा है कि आप मुझ पर कृपा करें, मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, मैं आपकी सेवा करना चाहता हूँ, मैं आपको छोड़कर कहीं और जाना नहीं चाहता हूँ। तेरी बंसी की धुन सुना तो सही। और भक्त ये कहता है श्री कृष्ण से कि आप अपनी मुरली की ध्वनि जो है हमें सुना तो दीजिए। मुरली की धुन यानी आप हमें संकेत दीजिए ताकि मैं आपके दर्शन के लिए वृंदावन आ सकूं।
दीन दयाल गोपाल हरि, हे दीनों पर दया करने वाले, गायों का पालन करने वाले, हे श्री कृष्ण, आप हमें वृंदावन बुला लें। ब्रज की बुहानी दिया ही करूं। भक्त कहता है कि वह ब्रज यानी गोकुल, वह गोकुल की साफ सफाई करना चाहता है और सेवा पूज्य किया ही करूं, और मैं भगवान की सेवा नित्य पूजा करना चाहता हूँ। मेरी नाव पार लगा तो सही। इस प्रकार आप मेरी जीवन नैया को पार लगा दे, किनारे तक पहुंचा दे। मेरा जीवन जो है वो मझधार में है, मेरी जीवन नैया मझधार में फंसी हुई है, वह आपके कृपा के बिना किनारे तक नहीं पहुंचेगी। अतः आपका मेरे ऊपर कृपा करना, आपका मेरे ऊपर अनुकंपित होना अत्यंत आवश्यक है। दीन दयाल गोपाल हरि, वृन्दावन मोहे बुला तो सही। और भक्त पुनः अपने भगवान से कहता है, हे दीनों पर दया करने वाले, गायों की रक्षा करने वाले, गायों का पालन करने वाले, हे श्री कृष्ण, हमें वृंदावन बुला ले। तो एक भक्त की इच्छा, भक्त की चाहत कि वो भगवान के साथ हमेशा रहे, यहाँ पर अभिव्यक्त किया गया है। सूरदास जी ने अपने भक्त रूप को यहाँ प्रकट किया है। वे हमेशा चाहते हैं कि श्री कृष्ण के संपर्क में रहे, श्री कृष्ण के सानिध्य में वो अपना जीवन यापन करे और इस प्रकार उसकी जीवन नैया जो है पार लगे, उन्हें इस संसार से मुक्ति प्राप्त हो। उम्मीद करती हूँ कि यह भजन आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में इस भजन के बाकी बचे हुए अंश को लेकर मैं आपसे पुनः मिलूंगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जो मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।